उत्तर प्रदेश में जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जारी शासनादेश के अनुसार बारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को इसके रिजल्ट की घोषणा होना प्रस्तावित था, लेकिन अभी तक इसके रिजल्ट की घोषणा नहीं हो पाई है। आयोग के अनुसार अब रिजल्ट कब घोषित होगा, इस पर हम लोग बात करेंगे। यूपी टेट दो हज़ार इक्कीस के लिए परीक्षा केंद्रों के निर्धारण किए जा रहे हैं, इस पर विशेष तौर पर चर्चा होगी। हाल ही में बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा एक पत्र जारी किया गया जिससे ये स्पष्ट हुआ है कि शिक्षा मित्रों को परमानेंट किया जाएगा या नहीं, क्योंकि जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा शिक्षा मित्रों को शिक्षक छात्र अनुपात में काउंट किया जा रहा था, उम्मीदें थीं कि अब इन पर कुछ फैसला हो सकता है। फैसला हो चुका है, इसके बारे में बात करेंगे और इसका आने वाली शिक्षक भर्ती पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर भी हम लोग विशेष तौर पर चर्चा करने वाले हैं। कमेटी की रिपोर्ट के बारे में भी बात करेंगे जो कि प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती के लिए गठित की गई थी। ऐसे तमाम शिक्षा जगत से जुड़े खबरों को जानने के लिए इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती के रिजल्ट की घोषणा बारह नवंबर को होना प्रस्तावित था, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से रिजल्ट घोषित नहीं हो पाया है और अब रिजल्ट की घोषणा पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को की जाएगी। आप स्क्रीन पर इसके संबंध में आर्टिकल देख पा रहे होंगे। सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक भर्ती परीक्षा का परिणाम अब पंद्रह को होगा जारी। जूनियर हाई स्कूलों में सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक भर्ती परीक्षा का परिणाम अब सोमवार पंद्रह नवंबर को जारी होगा। शिक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से बारह नवंबर को परीक्षा परिणाम जारी करने की प्रस्तावित तिथि थी, लेकिन तकनीकी दिक्कतों की वजह से परिणाम जारी नहीं हो सका। अब बात करेंगे यूपी टेट दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, लगभग दस जिले ऐसे थे जिन्होंने पी एन पी को यूपी टेट दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा केंद्र निर्धारण के संदर्भ में लिस्ट प्रोवाइड नहीं कर पाई थी। अब उन सभी जिलों के द्वारा लिस्ट पी एन पी को भेज दिया गया है और आज शिक्षक पात्रता परीक्षा के केंद्र तय कर लिए जाएंगे पी एन पी के द्वारा। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए केंद्र शनिवार को तय किए जाएंगे। इसके पहले उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों से परीक्षा केंद्र निर्धारण कर सूची मांगी थी। उसमें कुछ जिलों ने आज अपनी सूची उपलब्ध कराई है, जिसके कारण परीक्षा केंद्रों का निर्धारण अभी नहीं हो सका है। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए कुल इक्कीस लाख बासठ हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में एक फैसला लिया गया था कि जो शिक्षा मित्र हैं अब शिक्षक छात्र अनुपात में काउंट होंगे, जिसके बाद से शिक्षा मित्रों को उम्मीदें थी कि जिस प्रकार से प्रदेश सरकार जब सत्ता में आई थी तो माननीय उप मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में एक कमेटी इनकी समस्याओं को हल करने के लिए बनाया गया था और अभी हाल ही में एक और कमेटी इनकी समस्याओं को सुनी थी, जिसमें इनके सैलरी को बढ़ाने, इनको परमानेंट करने और ऐसे तमाम इनके मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया, जिसके बाद से उम्मीदें थी कि प्रदेश सरकार इनके परमानेंट करने पर विचार कर रही है। लेकिन उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा जारी एक लेटर से ये स्पष्ट हो चुका है कि शिक्षा मित्र उत्तर प्रदेश में किसी भी हाल में परमानेंट नहीं किए जाएंगे। स्क्रीन पर आप दिनांक आठ नवंबर दो हज़ार इक्कीस को सचिव बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा एक अभ्यर्थी जो कि शिक्षा मित्र थे, उनके द्वारा माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय पर एक पत्र भेजा गया था शिक्षा मित्रों के परमानेंट करने के संदर्भ में, जिस पर सचिव बेसिक शिक्षा परिषद ने आठ नवंबर को जवाब दिया है और उन्होंने साफ तौर पर नकार दिया है कि ये संभव नहीं हो पाएगा। विषय आप देख सकते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय से प्राप्त संदर्भ के संबंध में आख्या उपलब्ध कराए जा रहे विषयक, कृपया उपयुक्त विषयक अपने पत्र दिनांक पाँच अगस्त दो हज़ार इक्कीस का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें। माननीय मुख्यमंत्री जी के कार्यालय से प्राप्त संदर्भ संख्या के संबंध में कृत कार्यवाही की आख्या उपलब्ध कराए जाने के संबंध में है। आप द्वारा उत्तराखंड की भांति नियमावली संशोधन करते हुए उत्तर प्रदेश के मात्र चालीस हजार लगभग प्रशिक्षित टी ई टी उत्तीर्ण शिक्षा मित्रों को उनके कार्यानुभव और योग्यता के दृष्टिगत रखते हुए सहायक अध्यापकों के पद पर नियमित किए जाने की कार्रवाई किए जाने तथा नियमावली बना करके नियमित किए जाने का अनुरोध किया गया है। प्रकरण में शिक्षा मित्रों की कार्य नियमावली बनाते हुए उन्हें सहायक अध्यापक के पद पर नियुक्ति किए जाने का अनुरोध किया गया है। उक्त के संबंध में सूच्य है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली द्वारा शिक्षा मित्रों का सहायक अध्यापक के पद पर किया गया समायोजन निरस्त कर दिया गया है, अतः प्रकरण पर कार्रवाई किया जाना संभव नहीं है। बेसिक शिक्षा परिषद के द्वारा ये स्पष्ट कर दिया गया है कि जिस प्रकार से अभी एक साल पहले उत्तराखंड में सभी शिक्षा मित्रों को परमानेंट कर दिया गया था और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जब वर्ष दो हज़ार सत्रह में शिक्षा मित्रों के समायोजन को रद्द किया था तो उसमें दो प्रमुख आधार थे। पहला आधार और सबसे बड़ा जो आधार था वो आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ शिक्षा मित्रों के पर, परमानेंट होने में आड़े आ रहा था, क्योंकि आर टी ई एक्ट दो हज़ार नौ ये कहती है कि कोई भी शिक्षक बिना टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी शिक्षक पात्रता परीक्षा पास किए हुए शिक्षक नहीं बन सकता। और उस समय की तत्कालीन सरकार ऐसे शिक्षा मित्रों को भी परमानेंट कर रही थी जो कि टेट क्वालिफाई नहीं थे। अब इस पत्र में ये अनुरोध किया गया था कि उत्तर प्रदेश में लगभग चालीस हज़ार ऐसे शिक्षा मित्र हैं जो कि टेट भी क्वालिफाई हैं, तो उनको उत्तराखंड सरकार के फैसले के आधार पर उत्तर प्रदेश में भी परमानेंट करने के लिए प्रदेश सरकार से गुहार लगाई गई थी, जिस लेकिन अब फैसला लिया गया है कि शिक्षा मित्रों को शिक्षक छात्र अनुपात में काउंट किया जाएगा। मतलब प्रदेश सरकार इनको शिक्षक मान तो रही है लेकिन शिक्षक की सुविधाएं देने के लिए तैयार नहीं है। ना तो इनके सैलरी बढ़ाने पर विचार विमर्श हो रहा है और ना ही इनको परमानेंट करने पर विचार विमर्श हो रहा है। अगर सिर्फ टी ई टी परीक्षा ही बाध्य थी इनको परमानेंट करने के संदर्भ में, तो वो सभी समस्याएं लगभग चालीस हज़ार शिक्षा मित्रों के सॉल्व हो चुकी हैं इस पत्र के अनुसार। तो अगर प्रदेश सरकार चाहे तो उनको परमानेंट कर सकती है। और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो समायोजन रद्द किया था वह इसी आधार पर किया था कि जो शिक्षा मित्र टेट क्वालिफाई नहीं थे उनको कैसे परमानेंट कर दिया जाए। और साथ ही ऐसे अभ्यर्थी जो कि नए बीएड बी टी सी अभ्यर्थी थे उन्होंने भी कोर्ट में दरवाज़ा खटखटाया कि उनको भी मौका दिया जाए, क्योंकि प्रदेश सरकार जो पिछली प्रदेश सरकार थी वह कोई नया भर्ती नहीं निकाल रही थी, सिर्फ इन शिक्षा मित्रों को ही परमानेंट कर रही थी। तो अगर प्रदेश सरकार चाहे तो लगभग एक लाख पदों पर शिक्षक भर्ती निकाल सकती है, जिसमें से चालीस हज़ार जो ये टी ई टी पास अभ्यर्थी हैं उनको डायरेक्टली वो परमानेंट कर दे और साठ हज़ार नए बच्चों के लिए जो बीएड बीटीसी कर चुके हैं उनके लिए शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी कर सकती है। मतलब टोटल एक लाख जारी करे, जिसमें से चालीस हज़ार शिक्षा मित्रों को डायरेक्टली परमानेंट कर दे उनके कार्यानुभव और टीईटी क्वालिफाई होने के आधार पर, जिस प्रकार से उत्तराखंड सरकार ने किया है। और साठ हज़ार जो सीटें बचेंगी उसमें बीएड बीटीसी अभ्यर्थियों को मौका दे दे जो अभी हाल ही में अपना बीएड बीटीसी कंप्लीट किए हुए हैं। तो ये सभी के लिए एक अच्छा रास्ता हो सकता है। प्रदेश सरकार के इस फैसले जिसके बाद से शिक्षा मित्रों को भी शिक्षक छात्र अनुपात में काउंट किया जाने लगा। अब कमेटी जो बनाई गई है उसे समझ नहीं आ रहा कि शिक्षा मित्रों को जब शिक्षक छात्र अनुपात में काउंट कर लिया जाएगा तो लगभग एक लाख बाईस हज़ार से ज़्यादा अभी भी शिक्षा मित्र उत्तर प्रदेश में कार्यरत हैं। इनमें अगर तीस बच्चों से गुणा कर दिया जाए तो लगभग छत्तीस सैंतीस लाख आंकड़ा आ जाता है। अब इतने बच्चों के लिए सिस्टम में स्वतः ही टीचर आ चुके हैं, तो अब रिक्त पदों का ब्यौरा किस प्रकार से जुटाया जाए, ये भी एक तरीके से कमेटी के सामने चुनौती होगी। इस वजह से कमेटी एक तो वैसे भी प्रदेश सरकार गंभीर नहीं थी और अब इन सब मामलों के बाद से कमेटी के बाद सामने भी चुनौतियां हैं कि आखिर वह इस पूरे मामले को किस नज़रिए से देखे। हालांकि इस पूरे मुद्दे पर युवाओं के द्वारा आरोप लगातार लगाया जाता रहा है कि प्रदेश सरकार जानबूझ करके राजनीति कर रही है और अगर प्रदेश सरकार चाहे तो एक हफ्ते के अंदर कमेटी रिपोर्ट मंगा सकती है, लेकिन दो महीने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, अभी तक कमेटी ने अपनी रिपोर्ट नहीं सौंपी है। एक बार सड़क पर उतरने की तैयारी कर रहे हैं। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे उनके द्वारा दिनांक पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस का दिन सोमवार को धरना प्रदर्शन के लिए सुनिश्चित किया गया है। पी एन पी कार्यालय पर ये सभी अभ्यर्थी नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती मांग के लिए उपस्थित होंगे और सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए फिर से प्रतिबद्ध दिख रहे हैं। इन सभी मुद्दों पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।